जैसे जैसे प्रोडक्शन हो रहा है, आपको दो तारीख को कितनी वैक्सीन मिलेंगी, आपको तीन तारीख को कितनी वैक्सीन पहुंचेंगी, चार को कितनी वैक्सीन पहुंचेंगी, ऐसे कर कर नेक्स्ट पंद्रह दिन तक का डेली शेड्यूल भी बताया जाता है। फिर हम स्टेट के साथ डिस्कस करके ये प्लान करते हैं कि हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अवेलेबिलिटी के बेसिस पर आप वैक्सीनेशन सेंटर्स का प्लान करें। अब यह नेचुरल है कि अगर हमने स्टेट्स को वैक्सीन दी तो अगर किसी जगह पर जल्दी उस दिन पर ज़्यादा वैक्सीन लगा दी गई और हो सकता है कि अगले दिन टू that extent उस स्टेट में वैक्सीनेशन जो होगा कम होगा। तो ये एक प्लानिंग, ये एक लॉजिस्टिक मैनेजमेंट की एक्सरसाइज है जो स्टेट से रेगुलर बेसिस पे की जाती है। आप सबसे आप सबसे मेरी विनती यही है कि जो इस परिप्रेक्ष्य को हमें ये समझना है कि देश में कंटिन्यूड एफर्ट्स करते हुए प्रोडक्शन को बढ़ाया जा रहा है, साथ ही पिचहत्तर प्रतिशत vaccine doses government of India की तरफ से फ्री स्टेट को सप्लाई की जा रही हैं। पूरी मेमथ लॉजिस्टिक एक्सरसाइज की जाती है। सप्लाई करने के बाद स्टेट के साथ डेली बेसिस पर फॉलो किया जाता है, उनके वैक्सीनेशन प्रोग्राम को और सुदृढ़ बनाया कैसे जाए उसके बारे में डिस्कशन होता है, उसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। और हमारा पूरा एफर्ट्स है कि vaccination as a strategy, as a supporting tool for management of Covid, हम उसको हर तरीके से करने में सफल हो सकें। मैं आपसे अंत में एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, it is a marathon, it is not a hundred metre sprint. और इस मैराथन में अगर हम डे टू डे बेसिस को एनालाइज करेंगे तो हम बिगर पिक्चर को कहीं मिस करने का एक भय हो सकता है।